इस्राइल को बड़ा जटका लगा है नेतन याहू का गुरूर टूट गया है क्योंकि इस्राइल जिसे हमास और हिजबल्ला के खिलाप सबसे बड़ी दिवार कहता है उसको नसरल्ला के लड़ाकों ने जटके में खत्म कर दी हिजबल्ला का दावा है कि उसने इस्राइल के आईरन डूम को एक जटके में फोड़ दिया है नसरल्ला के लड़ाकों ने इस्राइल के आईरन डूम के दो सिस्टम तबाख कर दिये हैं एक आईरन डूम की कीमात 100 मिलियन डूलर है हिंदुस्तान की करिंसी में बात करें तो करीब 800 करोर मतलब हिजबल्ला ने एक जटके में इसराइल के 1600 करोर रुपे तबाख कर दिये हिजबल्ला का कहना है कि उसने उत्तरे इसराइल के कबरी में उसकी बंबारी ने बड़ी तबाही मचाई यहीं पर आईरन डूम सिस्टम तैनाथ था यह बात पश्च्चमी मीडिया भी बता रहा है और इसकी चर्चा अमेरिका में भी हो रही है लेकिन इसराइल ने इस पर पूरी तरह से चुप्पी साथ रखी है हमास के रॉकट को रोकने वाला आईरन डूम इस वक्त संकट में हर हमले का मूत और जवाब देने की धमकी देने वाले नेतन याहु ने आईरन डूम पर हुए हमले पर अब तक कुछ नहीं बोला है हाला कि ये तो तैय है कि इस हमले ने इसराइल के टेंशन बढ़ा दिये है क्योंकि यही वो सुरक्चा कवच है जिसके बलबूते इसराइल अपने लोगों की हिफाज़त करता है उसकी सीमा में आने वाले रॉकेट और मिज़ाइल को इसराइल अपने इसी मिज़ाइल डिफेंस सिस्टम से मार गिराता है साथ अक्तूबर को भी जब हमास ने करीब पांच हजार रॉकेट से हमला किया तो आईरन डूम ने बड़ी तादाद में रॉकेट मार के रायत है हजबुला जानता है के रॉकेट इसराइल पर बेऊसर साबित होते हैं इसलिए अब उसने एंटी टैंक मिज़ाइलों का साहारा लिया है वो तोप से भी गुलाबारी कर रहा है हजबुला लगातार इसराइल के लिए सरदर्द बना हुआ है पहले भी इसने एंटी टैंक मिज़ाइल सिस्टम से इसराइल के मरकावा टैंक को निशाना बनाए और अब उसके निशाने पर आईरन डूम सिस्टम आ गया है इससे पहले जब जब फिलिस्तिनी संगठन हमास ने रॉकेट से हमला किया है आईरन डूम का सक्सेस रेट 95 प्रतिशत से उपर रहा है यानि हर 100 रॉकेट हमलों के बाद जब आईरन डूम की मिसाइल फायर की गए तो उसने 90 से ज़ादा रॉकेट को आस्मान में ही रोक दिया इसी वज़ा से इस एर डिफेंस सिस्टम को लेकर दुनिया में मांग बढ़ने लगी ये जेलिंस्की की डिमांड लिस्क में भी आ गया आईरन डूम 4 किलोमेटर से लेकर 70 किलोमेटर दूर से हो रहे हमलों को रोक सकता है ये मिसाइल को भी रोक सकता है ये रॉकेट के हमले भी रोक सकता है और तोप के गोलों को भी रोक सकता है इसराइल की ये हालत देख कर कह सकते हैं कि इन हमलों को रोकने के लिए आइरन डूम फेल्ड साबित हुआ है और इस्तमाल करने पर बहुत महंगा भी साबित होता है क्योंकि एक लाख रुपे की कीमत वाले रॉकेट या तूप के गोले को रोकने के लिए इस से दो मिजाईल फायर की जाती है जिनकी कीमत रेंज के हिसाब से 70 लाख से 1 करोड रुपे हो सकती है यानि एक रॉकेट जिसकी कीमत 1 लाख रुपे भी नहीं उसको रोकने के लिए इस हत्यार की इतनी बड़ी कीमत हैरान करती है अब खुद आईरन डूम पर हमले ने बता दिया है कि नेतन याहू का कोई डिफेंस सिस्टम पखता नहीं है दुनिया के सबसे बेहतरीन एर डिफेंस सिस्टम माने जाने वाले आईरन डूम पर अटाक के खबर में इसराइल को 440 वोल्ट का करंट लगा दिया है ये नेतन याहू के लिए भी बहुत बड़ा जटका है लेकिन सवाल है कि अब नेतन याहू इन हमलों का जवाब कैसे देंगे हजबल्ला के धमाके के बाद दो लोग बहुत ज्यादा टेंशन में हैं गाजा और इसराइल की बीच चल रहे युद्ध ने पूरे पश्चिम एशिया को तीसरे विश्व युद्ध के एपिसेंटर में तबदील कर दिया है और इसकी वज़ा से दो ताकतें सबसे ज्यादा फेक्टर में डूबी हुई है पहले हैं इसराइल के प्रधान मंत्री बिन्यमिन नेतन ज्याहू और दूसरे हैं अमेरिका के राश्च्रपती जो बाइडन दोनों की टेंशन का मीटर लगातार रेड लाइन को पार करता जा रहा है इस तस्वीर को लेकर खौफ बहुत ज्यादा है हमास से ढ़ाई महीने से जारी जंग और हिजबुल्ला के बढ़ते हमलों के बीच अमेरिका के रक्षा मंत्री लॉइड ऑस्टेन इसराइल पहुंच गए यहां उन्होंने एक बार फिर दोहराया कि इस जंग में अमेरिका इसराइल के साथ है हाला कि उन्होंने इस पर कुछ भी नहीं कहा कि अगर हिजबुल्ला के तरफ से हमले तेज हुए तब भी वो इसराइल का साथ देंगे पर इसराइल के बार इसराइल के साथ देंगे एंट्राइब गाज़ाने एक तरफ हमास गाज़ा पते में इसराइली सेना को कड़ी टक्र दे रहा है दूसरी तरफ लिबनान बॉर्डर पर हिजबुल्ला लगातार फाइरिंग कर रहा है ऐसे में सवाल है कि इसराइल के लिए अगला खत्रा कौन सा आने वाला है ये बात नेतन याहु अच्छी तरह से जानते हैं कि इस जंग में अमेरिका से भले ही उसको मदद मिल जा लेकिन युद तो उसे खुद लड़ना होगा मोर्चे पर उसके ही सेनिकों को तैनात होना होगा इसलिए हिजबुल्ला की तरफ से हमले तेज होने के बाद नेतन याहु ने अपना वार्ट ट्राइंगल तैयार कर लिया है नेतन याहु के वार्ट ट्राइंगल में सबसे बड़ा कोना गाजा में हमास का पूरी तरहा खात्मा है नेतन याहु के वार्ट ट्राइंगल में दूसरा बड़ा कोना लिबनान में हिजबल्ला का अंत है जबकि नेतन याहू के वार ट्राइंगल का तीसरा सबसे खतरनाक कोना है सीरिया जहां पर इसराइल की एर फॉर्स ने हमले तेज कर दिये हैं ये तीनों जगा या देश इसराइल के बॉर्डर से लगे हुए हैं और इसराइल इन्हें अपने खिलाफ सबसे बड़ा खतरा मानता है यही वज़ा है कि इसराइल साल के बारा महीने महीने के तीस तिन और दिन के चौबीस घंटे युद्ध के मोड में रहता है उसकी सेनाएं हमेशा एक्टिव रहती हैं दुश्मनों को लेकर हमेशा चौकन ना रहती है अपने आस्मान को सुरक्षित रखने के लिए अभी इसराइल के पास चार लेयर में डिफेंस सिस्टम है पहला है आईरन डोम जो रॉकेट और विमानों को 70 किलोमेटर के दायरे में रोक सकता है मिड सेगमेंड में दूसरा है डिविट सिलिंग सिस्टम जो 200 किलोमेटर की रेंज तक मिजाईल या विमान का दुश्मन बन जाता है एरो टू ऐर डिफेंस सिस्टम इसकी रेंज भी 200 किलोमेटर तक है लेकिन ये डिविट सिलिंग के मकाबले में ज्यादा उंचाए पर जाकर आस्मानी टागेट को मार गिरा सकता है और चौथा है एरो 3 जो ठाई किलोमेटर से भी आगे के टागेट को खत्म करता है और अब यही एर डिफेंस सस्टम इस्राइल का बिलिस्टिक मिजाईल को मार गिराने वाली गैरेंटी बन चुका है अपने चार लेयर डिफेंस के चलते ही नेतन याहू का जोश हमेशा हाई होता है वो अपने दुश्मनों को जवाबी अंजाम बुगतने की धंकी देते हैं गाजा में भी यही हुआ 7 अक्चुबर को अटैक के बाद से गाजा पर इसराइल का हमला जारी है युद कान कब होगा ये फिलहाल कोई नहीं जानता लेकिन जैसे जैसे युद लंबा खिचता जाएगा मौत के आंकड़े भी पढ़ते जाएंगी बर्बादी भी पढ़ती जाएगी फिलिस्तीन के स्वास्त मंत्राले की माने तो युद में अब तक 19,400 फिलिस्तीनियों की मौत हो चुकी है दूसरी तरफ इसराइल के 139 सेनिकों की जान चली गई है बर्बादी और तबाही के ये आंकड़े तब है जब इसराइल फिलहाल एक मोर्चे पर जंग लड़ रहा है अगर हिजबुल्ला से भी आरपार की लड़ाई हुई और इसराइल को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ी तो ये तैह है के बर्बादी और तबाही गाजा में हो रहे युद्ध से कहीं ज्यादा होगी झाल लड़ाई ज्याद के लड़ाई हुई